नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम आज के इतिहास में। भारत के साथ साथ देश विदेश के इतिहास के हर दिन के बहुत महत्वपूर्ण रहता है। अगर हम इतिहास को पलट कर देखते हैं तो हर दिन कुछ विशेष घटनाएं घटी हैं जिसके अपना दर्जा इतिहास में अंकित किया। वैसे ही 30 मई का दिन यानी आज के दिन भी इतिहास में बहुत सी महत्वपूर्ण घटनाएं घटी हैं। आज हम उसी घटनाओं के बारे में जानेंगे जिसमें सबसे पहले हम बात करेंगे हिंदी पत्रकारिता दिवस के बारे में। आज के दिन हिंदी पत्रकारिता दिवस मनाया जाता है, तो चलिए जानते हैं इस दिवस के बारे में विस्तार से।
हिंदी भाषा में उदंत मार्तंड नाम से पहला समाचार पत्र आज ही के दिन यानी 30 मई 1826 में निकाला गया था। इसलिए इस दिन को हिंदी पत्रकारिता दिवस के रूप में मनाया जाता है। पंडित जुगल किशोर शुक्ल ने इसे कलकत्ता से एक साप्ताहिक समाचार पत्र के तौर पर शुरू किया था। इसके प्रकाशन और संपादक वे खुद ही थे। इस तरह हिंदी पत्रकारिता की शुरुआत करने वाले पंडित जुगल किशोर शुक्ल का हिंदी पत्रकारिता के जगत में विशेष सम्मान है। जुगल किशोर शुक्ल वकील भी थे और कानपुर के रहने वाले थे, लेकिन उस समय औपनिवेशिक ब्रिटिश भारत में उन्होंने कलकत्ता को अपनी कर्मस्थली बनाया। परतंत्र भारत में हिंदुस्तानियों के हक की बात करना बहुत बड़ी चुनौती बन चुका था। इसी के लिए उन्होंने कलकत्ता के बड़ा बाजार इलाके में अमरतल्ला लेन कोलू टोला से साप्ताहिक उदंत मार्तंड का प्रकाशन शुरू किया। यह साप्ताहिक अखबार हर हफ्ते मंगलवार को पाठकों तक पहुंचता था। परतंत्र भारत की राजधानी कलकत्ता में अंग्रेजी शासकों की भाषा अंग्रेजी के बाद बांग्ला और उर्दू का प्रभाव था, इसलिए उस समय अंग्रेजी, बांग्ला और फारसी में कई समाचार पत्र भी निकलते थे। हिंदी भाषा का एक भी समाचार पत्र मौजूद नहीं था। हाँ, यह जरूर है कि 1818 और 1819 में कलकत्ता स्कूल बुक ने बांग्ला समाचार पत्र समाचार दर्पण के कुछ हिस्से हिंदी में भी होते थे। हालांकि उदंत मार्तंड एक साहसिक प्रयोग था, लेकिन पैसों के अभाव में यह एक साल भी प्रकाशित नहीं हो पाया। इस साप्ताहिक समाचार पत्र के पहले अंक की 500 प्रतियां छपी। हिंदी भाषी पाठकों की कमी की वजह से उसे ज्यादा पाठक नहीं मिल सके। दूसरी बात कि हिंदी भाषी राज्यों से दूर होने के कारण उन्हें समाचार पत्र डाक द्वारा भेजना पड़ता था। डाक दरें बहुत ज्यादा होने की वजह से इसे हिंदी भाषी राज्यों में भेजना भी आर्थिक रूप से महंगा सौदा था। पंडित जुगल किशोर ने सरकार से बहुत अनुरोध किया कि वे डाक दरों में कुछ रियायतें दें, जिससे हिंदी भाषी राज्यों में पाठकों तक समाचार पत्र भेजा जा सके, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने इसके लिए राजी नहीं हुई।
अलबत्ता किसी भी सरकारी विभाग ने उदंत मार्तंड की एक भी प्रति खरीदने पर रजामंदी नहीं दी। पैसों की तंगी की वजह से उदंत मार्तंड का प्रकाशन बहुत दिनों तक नहीं हो सका। आखिरकार 4 दिसंबर 1826 को इसका प्रकाशन बंद कर दिया गया। आज का दौर बिल्कुल बदल चुका है। पत्रकारिता में बहुत ज्यादा आर्थिक निवेश हुआ है और इसे उद्योग का दर्जा दिया जा चुका है। हिंदी के पाठकों की संख्या बढ़ी है और इसमें लगातार इजाफा हो रहा है।
तो अभी आपने जाना हिंदी पत्रकारिता दिवस के बारे में। अब आगे बढ़ते हुए हम बात करेंगे गोवा के बारे में। क्या आपको पता है कि आज ही के दिन गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था? तो चलिए जानते हैं गोवा के आज के दिन के इतिहास के बारे में।
30 मई को गोवा अपना स्थापना दिवस मनाता है, क्योंकि इसी दिन 30 मई 1987 को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था। भारत के आजाद होने के 14 साल बाद तक भी गोवा पुर्तगाली शासन के अधीन रहा। 19 दिसंबर 1961 को गोवा को पुर्तगालियों से आजाद कराया गया। गोवा क्षेत्रफल के हिसाब से भारत का सबसे छोटा और जनसंख्या में चौथा सबसे छोटा राज्य है। पूरी दुनिया में गोवा अपने खूबसूरत तट और मशहूर स्थापत्य के लिए जाना जाता है। गोवा पहले पुर्तगाल का एक उपनिवेश था। पुर्तगालियों ने गोवा पर लगभग 450 सालों तक शासन किया और दिसंबर 1961 में यह भारतीय प्रशासन को सौंपा गया। महाभारत में गोवा का उल्लेख गोप राष्ट्र यानी गाय चराने वालों के देश के रूप में मिलता है। दक्षिण कोंकण क्षेत्र का उल्लेख गोवा राष्ट्र के रूप में पाया जाता है। संस्कृत के कुछ अन्य पुराने स्रोतों में गोवा को गोपकपुरी और गोपकपट्टन कहा गया है, जिनका उल्लेख अन्य ग्रंथों के अलावा हरिवंशम और स्कंद पुराण में भी मिलता है। गोवा को बाद में कहीं कहीं गोवांचल भी कहा गया। अन्य नामों में गोवे, गोवापुरी, गोपका पाटन और गोमंत प्रमुख है। टोमेली ने गोवा का उल्लेख वर्ष 200 के आसपास गोवा के रूप में किया है। अरब के मध्ययुगीन यात्रियों ने इस क्षेत्र को चंद्रपुर और चंदौर के नाम से इंगित किया और जो प्रमुख रूप से एक तटीय शहर था। जिस स्थान का नाम पुर्तगाल के यात्रियों ने गोवा रखा, वह आज का सबसे छोटा समुद्रीय तटीय शहर गोवा वेल्हा है। बाद में उस पूरे क्षेत्र को गोवा कहा जाने लगा जिस पर पुर्तगालियों ने कब्जा किया। गोवा के लंबे इतिहास की शुरुआत तीसरी सदी ईसा पूर्व से शुरू होती है।
जब यहाँ मौर्य वंश के शासन की स्थापना हुई थी। बाद में पहली सदी की शुरुआत में इस पर कोल्हापुर के सातवाहन वंश के शासकों का अधिकार स्थापित हुआ और फिर बादामी के चालुक्य शासकों ने इस पर वर्ष 580 से 750 तक राज किया। इसके बाद के सालों पर इस पर कई अलग अलग शासकों ने अधिकार किया। वर्ष 1312 में गोवा पहली बार दिल्ली सल्तनत के अधीन हुआ, लेकिन उसने विजयनगर के शासक हरिहर प्रथम के द्वारा वहां से खदेड़ दिया गया। अगले 100 सालों तक विजयनगर के शासकों ने यहाँ शासन किया और 1469 में गुलबर्ग के बहामी सुल्तान द्वारा फिर से दिल्ली सल्तनत का हिस्सा बनाया गया। बहामी शासकों के पतन के बाद बीजापुर के आदिल शाह का यहाँ कब्जा हुआ, जिन्हें गोवा वेल्हा को अपनी दूसरी राजधानी बनाया। इस शहर पर मार्च 1510 में अल्फांसो दा अल्बुकर्क के नेतृत्व में पुर्तगालियों का आक्रमण हुआ। गोवा बिना किसी संघर्ष के पुर्तगालियों के कब्जे में आ गया। पुर्तगालियों को गोवा से दूर रखने के लिए यूसुफ आदिल खान ने हमला किया। शुरू में उन्होंने पुर्तगाली सेना को रोक तो दिया, लेकिन बाद में अल्बुकर्क ज्यादा बड़ी सेना से वापस लौटे और एक दुस्साहसी प्रतिरोध पर विजय प्राप्त कर उन्होंने शहर पर फिर से कब्जा कर लिया और एक हिंदू तिमोजा को गोवा का प्रशासक नियुक्त किया। गोवा पूर्व दिशा में समूचे पुर्तगाली साम्राज्य की राजधानी बन गया। इसे लिस्बन के समान नागरिक अधिकार दिए गए और 1575 से 1600 के बीच उन्हें उन्नति के सर्वोच्च शिखर पर पहुंचाया। 1809 से 1815 के बीच नेपोलियन ने पुर्तगाल पर कब्जा कर लिया और एल्गो पुर्तगाली गठबंधन के बाद गोवा स्वतः ही अंग्रेजी अधिकार क्षेत्र में आ गया। 1815 से 1947 तक गोवा में अंग्रेजों का शासन रहा और पूरे हिंदुस्तान की तरह अंग्रेजों ने वहां भी संसाधनों का जमकर शोषण किया। आजादी के समय पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अंग्रेजों से यह मांग रखी कि गोवा को भारत के अधिकार में दे दिया जाए। वहीं पुर्तगाल ने भी गोवा पर अपना दावा ठोक दिया। अंग्रेजों की दोहरी नीति व पुर्तगाल के दबाव के कारण गोवा पुर्तगाल को हस्तांतरित कर दिया गया। गोवा पर पुर्तगाली अधिकार का यह तर्क दिया गया था कि गोवा पर पुर्तगाल के अधिकार के समय कोई भारत गणराज्य अस्तित्व में नहीं था। गोवा का स्वतंत्रता आंदोलन 1928 में शुरू हुआ, जब गोवा के राष्ट्रवादियों ने मिलकर 1928 में मुंबई में गोवा कांग्रेस समिति का गठन किया। गोवा कांग्रेस समिति के अध्यक्ष डॉक्टर टीबी कुन्हा थे। डॉक्टर टीबी कुन्हा को गोवा के राष्ट्रवाद का जनक माना जाता है। 2 दशक तक लगभग गोवा का स्वतंत्रता आंदोलन थोड़ा धीमा रहा। 1946 में स्वतंत्रता सेना और प्रमुख समाजवादी नेता डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के गोवा पहुंचने से आंदोलन को नई दिशा मिल गई।
उन्होंने नागरिक अधिकारों के हनन के विरोध में गोवा में सभा करने की चेतावनी दे डाली, मगर इस विरोध का दमन करते हुए उनको गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। गोवा अभियान में हवाई कार्यवाही की जिम्मेदारी air vice marshal Erlich Pinto को थी। भारतीय सेना ने 2 दिसंबर को गोवा मुक्ति अभियान की शुरुआत की। वायुसेना ने 8 और 9 दिसंबर को पुर्तगालियों के ठिकानों पर अचूक बमबारी की। भारतीय थल सेना और वायुसेना के हमलों से पुर्तगाली तिलमिला गए। इस तरह 19 दिसंबर 1961 को तत्कालीन पुर्तगाली गवर्नर मैन्यू वार्सलो डेव सिल्वा ने भारत के सामने समर्पण समझौते पर दस्तखत कर दिए। इस तरह भारत ने गोवा और दमनदीप को मुक्त करा लिया और वहां से पुर्तगालियों के 451 साल पुराने औपनिवेशिक शासन को खत्म कर दिया गया। पुर्तगालियों को जहां भारत के हमले का सामना करना पड़ा, तो वहीं दूसरी ओर उन्हें गोवा के लोगों का रोष भी झेलना पड़ा। बाद में गोवा में चुनाव हुए और 20 दिसंबर 1962 को श्री दयानंद भंडारकर गोवा के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री बने। गोवा के महाराष्ट्र में विलय की भी बात चली, क्योंकि गोवा महाराष्ट्र के पड़ोस में ही स्थित था। वर्ष 1967 में वहां जनमत संग्रह हुआ और गोवा के लोगों ने केंद्र शासित प्रदेश के रूप में रहना पसंद किया। बाद में 30 मई 1987 को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया और इस प्रकार गोवा भारतीय गणराज्य का 25वां राज्य बना।
तो ये था गोवा का इतिहास। अब आगे बढ़ते हुए हम बात करेंगे मशहूर स्क्रिप्ट राइटर पंडित मुखराम शर्मा के बारे में। पंडित मुखराम शर्मा का जन्म आज ही के दिन हुआ था। तो चलिए जानते हैं कौन थे पंडित मुखराम शर्मा।
फिल्मों के बारे में कहा जाता है कि फिल्में पटकथा के बदौलत चलती हैं। फिल्म की स्क्रिप्ट जितनी अच्छी होगी उतनी ही ज्यादा दर्शकों को लुभाएगी। लेकिन फिर भी अधिकतर फिल्मों को या तो अभिनेता या फिर निर्देशक के नाम से जाना जाता है। स्क्रिप्ट राइटर का नाम कम ही लोगों की जुबान पर रहता है। लेकिन 60 और 70 के दशक में एक ऐसे लेखक हुए जिन्होंने बॉलीवुड के लेखकों को पहचान दिलाई, और वे थे पंडित मुखराम शर्मा। और आज इनका जन्मदिन है। पंडित मुखराम शर्मा का जन्म 30 मई 1909 को मेरठ के किला परीक्षितगढ़ क्षेत्र के गांव पूठी में हुआ था।
हिंदी और संस्कृत में शिक्षक के तौर पर उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की। फिल्म देखने और कहानी लेखन का उन्हें बेहद शौक था। उनके एक मित्र उन्हें 1939 में मुंबई ले आए, लेकिन वहां काम नहीं मिला। उस दौर में पूना में भी फिल्में बनती थी। वहां की प्रभात फिल्म कंपनी में मराठी कलाकारों का हिंदी उच्चारण सुधारने का उन्होंने काम किया। कुछ समय बाद फिल्म 10 बजे के गीत और संवाद लिखने का उन्हें मौका मिल गया। सामाजिक समस्याओं पर उनकी लिखी कहानी आज का सवाल पर बनी मराठी फिल्म को काफी सराहना मिली। इसी कहानी पर हिंदी में औरत तेरी यही कहानी शीर्षक से फिल्म बनी। इस फिल्म ने खासी सफलता पाई। इसकी सफलता उन्हें मुंबई ले आई और एक के बाद एक हिट फिल्में उनके द्वारा लिखी जाने लगी। 1959 में आई धूल का फूल यश चोपड़ा की बतौर निर्देशक पहली फिल्म थी। इसकी कथा, पटकथा और संवाद पंडित जी ने ही लिखे थे। 60 के दशक में दक्षिण में बनी पारिवारिक हिंदी फिल्मों में उन्हें बहुत ज्यादा पसंद किया जाता था। पंडित मुखराज शर्मा ने वहां के प्रसिद्ध जैमिनी बैनर की घराना, गृहस्थी, प्यार किया तो डरना क्या और हमजोली जैसी हिट फिल्में लिखी। एलवी प्रसाद के बैनर के लिए दादी माँ, जीने की राह मैं सुंदर हूँ, राजा और रंक और एवीएम के लिए दो कलियां जैसी जुबली हिट फिल्में उन्हीं की कलम से निकली थी। उन दिनों तक दादा साहब फाल्के पुरस्कार शुरू नहीं हुआ था और कला क्षेत्र में संगीत नाट्य अकादमी की पुरस्कार सबसे बड़ी प्रतिष्ठा थी। 1961 में तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने उन्हें संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार से नवाजा। 1950 से 1970 तक उन्हें उल्लेखनीय पुरस्कारों में 3 फिल्मफेयर पुरस्कार भी थे, जो उन्हें फिल्म औलाद, वचन और साधना के लिए मिले थे। पंडित मुखराज शर्मा ने बॉलीवुड में लेखक के काम को प्रतिष्ठा दिलाई। उनकी लिखी हिट फिल्मों की बदौलत उनका नाम इतना प्रसिद्ध हो गया कि फिल्म के क्रेडिट में उन्हें प्रमुखता दी जाने लगी। उनके नाम से दर्शक सिनेमा घर की ओर खिंचे चले आते थे। इतनी शोहरत पाने के बावजूद वह सादा जीवन और उच्च विचार में यकीन रखते थे। उन्होंने तय कर रखा था कि 70 की उम्र के बाद वह बॉलीवुड को अलविदा कर देंगे और 1980 में उन्होंने यही किया। खास बात यह रही कि उनकी लिखी अंतिम दो फिल्में नौकर और 100 दिन सास के भी सुपर डुपर हिट रहीं। फरवरी 2000 में उन्हें Zee life time achievement award से भी नवाजा गया। वहीं 25 अप्रैल 2000 में उन्होंने मेरठ में अपनी अंतिम सांस ली।
पंडित मुखराम शर्मा के बाद अब हम बात करेंगे सिख धर्म के चौथे गुरु, गुरु अर्जुन देव के बारे में, जिनका आज ही के दिन इस दुनिया को जो अलविदा कहकर चले गए। तो चलिए जानते हैं गुरु अर्जुन देव के बारे में कुछ बातें।
गुरु अर्जुन देव का जन्म सिख धर्म के चौथे गुरु रामदास जी और माता भानी जी के घर 15 अप्रैल 1563 को गोइंदवाल अमृतसर में हुआ था। श्री गुरु अर्जुन देव साहिब सिख धर्म के पांचवें गुरु हैं। वे शिरोमणि सर्वधर्म समभाव के प्रखर पैरोकार होने के साथ साथ मानवीय आदर्शों को कायम रखने के लिए आत्म बलिदान करने वाले एक महान आत्मा थे। गुरु अर्जुन देव जी की निर्मल प्रवृत्ति, कर्तव्य निष्ठा तथा धार्मिक एवं मानवीय मूल्यों के प्रति समर्पण भावना को देखते हुए गुरु रामदास जी ने 1581 में पांचवें गुरु के रूप में उन्हें गुरु गद्दी पर सुशोभित किया। इस दौरान उन्होंने गुरु ग्रंथ साहिब का संपादन किया, जो मानव जाति को सबसे बड़ी then है। संपूर्ण मानवता में धार्मिक सौहार्द पैदा करने के लिए अपने पूर्ववर्ती गुरुओं की वाणी को जगह जगह से एकत्र कर उसे धार्मिक ग्रंथ में बांटकर परिष्कृत किया। गुरु जी ने स्वयं की उच्चारित 30 रागों में 2218 शब्दों को भी श्री गुरु ग्रंथ साहिब में दर्ज किया है। एक समय की बात है, उन दिनों बाला और कृष्णा पंडित सुंदर कथा करके लोगों को खुश किया करते थे और सबके मन को शांति प्रदान करते थे। एक दिन वे गुरु अर्जुन देव जी के दरबार में उपस्थित हुए और प्रार्थना करने लगे, महाराज, हमारे मन में शांति नहीं है, आप एक ऐसा उपाय बताएं जिससे हमें शांति प्राप्त होगी। तब गुरु अर्जुन देव जी ने कहा कि अगर आप मन शांत करना चाहते हो तो जैसे आप लोगों को कहते हो उसी प्रकार आप भी करो, अपनी कथनी पर अमल करो, परमात्मा को संग जानकर उसे याद रखा करो। स्वयं आप सिर्फ धन इकट्ठा करने के लालच से कथा करोगे तो आपके मन में शांति कभी नहीं होगी, बल्कि उल्टा आपके मन का लालच बढ़ता ही जाएगा और पहले से ही ज्यादा दुखी हो जाओगे। अपने कथा करने के तरीके में बदलाव कर निष्काम भाव से कथा करो, तभी तुम्हारे मन में सच्ची शांति महसूस होगी। अन्य एक प्रसंग के अनुसार एक दिन गद्दी पर बैठने के बाद गुरु अर्जुन देव जी के मन में विचार आया कि सभी गुरुओं की वाणी का संकलन कर एक ग्रंथ बनाना चाहिए। जल्दी उन्होंने इस पर अमल करना शुरू कर दिया। उस समय नानक बानी की मूल प्रति गुरु अर्जुन के मामा मोहन जी के पास थी। उन्होंने वह प्रति लाने भाई गुरुदास को मोहन जी के पास भेजा। मोहन जी ने प्रति देने से इनकार कर दिया। इसके बाद उनके भाई गए, वो भी खाली हाथ लौट आए। तब गुरु अर्जुन देव स्वयं उनके घर पहुंचे। सेवक ने उन्हें घर में प्रवेश करने से ही रोक दिया। गुरु जी भी धुन के पक्के थे। वे द्वार पर ही बैठकर अपने मामा से गा गा कर विनती करने लगे। इस पर मोहन जी ने उन्हें बहुत डांटा फटकारा और ध्यान करने चले गए।
लेकिन गुरु जी पहले की तरह गाते रहे। अतः उनके धैर्य, विनम्रता और जिद को देखकर मोहन जी का दिल पसीजा और वे बाहर आके बोले कि नानक बानी की मूल प्रति मैं तुम्हें दूंगा, क्योंकि तुम ही उसे लेने के सही पात्र हो। इसके बाद गुरु अर्जुन ने सभी गुरुओं की बानी और अन्य धर्मों के संतों के भजनों को संकलित कर एक ग्रंथ बनाया, जिसका नाम रखा ग्रंथ साहिब, और उसे हर मंदिर में स्थापित करवाया। अपने ऐसे पवित्र वचनों से दुनिया को उपदेश देने वाले गुरु जी का मात्र 43 वर्ष का जीवन काल अत्यंत प्रेरणादायी रहा। सती प्रथा जैसे सामाजिक कुरीतियों के खिलाफ भी वे डट कर खड़े रहे। वे आध्यात्मिक चिंतक के साथ साथ उपनिदेशक और समाज सुधारक भी थे। गुरु अर्जुन देव जी ने तेरा किया मीठा लागे हरि नाम पदारथ नानक मांगे शब्द का उच्चारण करते हुए आज ही के दिन यानी 30 मई सन 1606 में अमर शहीदी प्राप्त की।
तो आज हमने आज की तारीख के इतिहास के बारे में जाना। ऐसे ही हर रोज के इतिहास के बारे में हम आपको बताते रहेंगे। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए prime tv.